हेलो बच्चों तो चलिए फटाफट से बनाते हैं spring roll. मैंने एक परात में दो बाउल मैदा ली है, दो चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है और दो चम्मच डाला है इसमें ऑयल, आधी चम्मच डाली है मैंने नमक और मिलाकर अच्छे से मैंने पानी से गूँथ कर ये रखना है दस मिनट के लिए। अब इसको कपड़े से गूँथ कर कपड़े से ढक देना है ताकि ये सूखे ना। अब जो इसमें फिलिंग भरी जानी है, हमने सब्ज़ियाँ काटनी है, आप कुछ भी सब्ज़ी काट सकते हैं। मैंने दोनों तरह की कैप्सिकम काटी है, अनियन और ग्रीन चिली और कैबेज ली है। कुछ भी सब्ज़ी डाल सकते हैं आप। अब देखिए कढ़ाई में तेल लेकर और दस कलियाँ मैंने लहसुन की ली है, अदरक लिया है। इसको दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे, फिर डालेंगे हमें से अनियन अपनी। फिर जो हमने सारी सब्ज़ियाँ काटी हैं वो डाल देंगे और हम हाई फ्लेम पर ही इसको फ्राई करेंगे ताकि ये सब्ज़ियाँ हमारी गली ना। अगर गल जाती हैं तो ये पानी छोड़ती रहती हैं, फिर वो टेस्ट नहीं आता है। अब बाद में डालेंगे हम देखिए ये कैबेज, इसको भी चलाते रहेंगे। अब डालेंगे हम इसमें नमक, थोड़ी सी डालेंगे हम इसमें मिर्ची, क्योंकि थोड़ा सा चटपटा सी अच्छे लगते हैं। अब डाल दी मैंने soya sauce, green chilli sauce, red chilli sauce और थोड़ी सी डाली मैंने ये शेजवान चटनी थी, सारी सॉस डाल दी है। अब चलाते रहेंगे। डाली है मैंने थोड़ा सा टोमेटो केचप भी डाला है ताकि हल्की सी मीठी सी भी अच्छी लगती है। बनकर रेडी होगी, मैंने बाउल में निकाल ली है। अब देखिए जो डो हमने लगाया था मैदा का वो हमारा रेडी हो गया। तो हमें बेल लेने हैं ये सारी, जैसे पराठे बेलते हैं इस तरह से। फिर हम एक दूसरे के ऊपर जैसे अच्छे से हम वो लगाएँगे ऑयल, ऑयल कहीं भी छूटना नहीं चाहिए। फिर डालेंगे हम उसके ऊपर मैदा और ऐसे ही एक दूसरे के ऊपर रखते जाएँगे हम। देखिए मैंने सारे रख दिए हैं। अब हम जब सारे रख के एक साथ हमें इसको बेलेंगे, मैंने सात पराठे हैं ये मेरे, तो एक साथ बेल रही हूँ मैं। और बेलेंगे हम इस तरह से कि इनमें रिंकल नहीं पड़नी चाहिए बिल्कुल भी। आप कितने भी पतले बेल सकते हैं। अब लगाया मैंने एक पैन पे तेल और दो मिनट के लिए मैंने रखे हैं बस, ताकि थोड़े से गर्म से हो जाएं, जिससे एक दूसरे से जो ऑयल है वो पिघल जाए और ये एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। अब घोला है मैंने थोड़ी सी ये मैदा चिपकाने के लिए ही ना। अब देखिए मैंने उतार रही हूँ इनको, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट मिले हुए हैं मेरे। तो इनको रख कर सब्ज़ी भरनी है जो हमने फिलिंग तैयार की है। अब दो तरह तीन तरह से मैंने ये मैदा लगा ली है। अब देखिए इस तरह से फोल्ड करके दोनों तरफ से फोल्ड करेंगे पहले, फिर हम ऊपर से रोल करते हुए लाएंगे।
और जो नीचे है ये हमें वो लगानी है और मैदा लगानी है जो हमने घोल कर रखी थी ताकि ये अच्छे से चिपक जाएँ। हम इसलिए चिपकाते हैं कि, कि फ्राई करते हुए ये खुले ना। तो देखिए रोल मेरा बनकर रेडी होगा मैं एक और बताती हूँ। दोनों साइडों से फोल्ड करेंगे। अब देखिए इस तरह से ही बनाते चले जाएँगे। हमने सारे बना लिए हैं। अब कढ़ाई में तेल लिया है, इनको फ्राई करते हैं। फ्राई हम मीडियम फ्लेम का पे करेंगे ताकि ये अच्छे से सिक जाएँ और जले भी ना। देखिए बनकर हो गए रेडी। तो चलिए खाते हैं spring roll.